Hello and welcome to the second topic of Daily Scan. In this topic, we will be talking about the food parks जिसमें UAE बहुत इंटरेस्ट दिखा रहा है India में इन्वेस्ट करने में। ऐसा अपन क्यों बात कर रहे हैं? कोई भी नई news नहीं है, बल्कि ये पुराना है। इनफैक्ट यदि अपन देखें तो 2018 में पहली बार UAE ने कमिट किया था India में फूड पार्क्स में इन्वेस्ट करने में। उस समय ही की अमाउंट जो 2 बिलियन डॉलर्स थे, अभी तक वो अमाउंट किसी ना किसी इश्यूज में फंसी हुई थी और इस वजह से UAE का इन्वेस्टमेंट फूड पार्क्स में India में चैनलाइज नहीं हो पा रहा था। बट अब क्या हुआ, ये इन्वेस्टमेंट की जो मेजर ऑब्स्ट्रक्शन है माना जा रहा है कि ओवरकम हो गई है और अब बहुत जल्द 2 बिलियन डॉलर जो UAE ने प्लेज किया था वो India में इन्वेस्ट हो सकता है। तो जब 2018 में इन्वेस्टमेंट की बात हुई थी तब ये इंडिपेंडेंट इन्वेस्टमेंट था। वहीं पर ये आते आते 2022 में जो I2U2 पैक्ट बना, जिसे अपन मिडिल ईस्ट क्वाड या वेस्ट एशियन क्वाड भी बोलते हैं, इसमें चार कंट्रीज I2 यानी कि India, Israel, U2 यानी कि यूएसए और UAE, इनके एग्रीमेंट के तहत ये उसमें चैनलाइज हो गया। यानी I2U2 का एक major component apart from renewable energy है food security प्रोवाइड करना, और फूड में जो, जो मेजर फूड पार्क्स हैं वो इसका एक इंपॉर्टेंट कंस्टिट्यूएंट है। यदि अपन बात करें तो पहला जो पार्क है वो एक्सपेक्टेड है कि कंडला में हो और एमपी दोनों की तरफ से बातचीत चल रही है। मोस्ट प्रोबेबली कंडला में ये पार्क सेटअप होगा। यदि अपन आगे बात करते हैं कि एक जो इशू था वो था एसेंशियल कमोडिटी एक्ट। अब एसेंशियल कमोडिटी एक्ट में क्या होता है, यदि स्टेट गवर्नमेंट, ये कॉन्करेंट लिस्ट के अंदर ये एक्ट बना था जिसे पास सेंट्रल गवर्नमेंट ने किया था, बट अल्टीमेटली अथॉरिटी जो है इस एक्ट को एनफोर्स करने की वो होती है स्टेट गवर्नमेंट के पास। तो यदि किसी भी कमोडिटी को एसेंशियल कमोडिटी के रूप में डिफाइन कर दिया जाए बाय द स्टेट गवर्नमेंट, तो उस लिमिट में रेस्ट्रिक्शन आ जाती है कि कितना ज्यादा आप स्टोर कर सकते हो, कितना प्राइस में रेस्ट्रिक्शन आ सकती है। ये एक मेजर बोन ऑफ कंटेंशन था जब UAE इन्वेस्टमेंट की बात कर रहा था, क्योंकि तीन मेजर प्रोडक्ट्स इसी में है, वो है ओनियन, राइस और बनानास। ये तीनों में UAE इंटरेस्टेड है और ऑल द थ्री कमोडिटीज वो एसेंशियल कमोडिटीज एक्ट के अंदर आता है। यदि कभी भी स्टेट गवर्नमेंट रेस्ट्रिक्शंस लगा दी तो इस पूरे के पूरे फूड जो मेगा फूड प्लांट है वो स्टार्व आउट हो सकता है उनके basic resource that are these raw agricultural commodities. अभी माना गया है एक एग्रीमेंट अराइव हो चुका है UAE गवर्नमेंट और इंडियन गवर्नमेंट के तहत, जिसमें पर्टिकुलर कमोडिटीज के लिए जो फूड पार्क के लिए इन्वेस्ट किया जाएगा फॉरेन एंटिटी के द्वारा वो ईसीए एक्ट से एग्जेम्प्टेड रहेंगी। तो जो एक मेजर रोड ब्लॉक था अब वो खत्म हो चुका है।
तो अब एक्सपेक्टेड है कि बहुत ही जल्दी 2 बिलियन डॉलर इन्वेस्टमेंट India के फूड पार्क्स में चैनलाइज हो जाएगा। एक ब्रीफ बात समझते हैं, फूड पार्क्स होता क्या है। फूड पार्क्स में सिंपल होता है, प्रोसेसिंग होती है। कैसे होती है, यदि अपन एक स्ट्रक्चर देखें तो सबसे पहले फूड को कलेक्ट किया जाता है, रॉ मटेरियल्स को। तो चाहे वो इंडिविजुअल फार्मर्स हो या फार्मर के ग्रुप्स हो, सेल्फ हेल्प ग्रुप्स हो, जो प्रोडक्शन यूनिट्स हैं उनसे कलेक्ट किया जाता है। कहाँ भेजा जाता है? CC, that is field collection centres. इस फील्ड कलेक्शन सेंटर्स में कोई मेजर काम नहीं होता, बस क्या किया जाता है, जो भी कमोडिटी है उन्हें उनके हिसाब से सॉर्टिंग की जाती है, एक ही साइज में सॉर्ट किया जाता है, फालतू आइटम्स को निकाल के फेंक दिया जाता है। जो प्राइमरी प्रोसेसिंग होती है मेजरली होती है PPC, that is primary processing centre. इस सेंटर में क्या होता है, बहुत ही बेसिक लेवल ऑफ प्रोसेसिंग, जैसे कि ग्रेडिंग कर दिए और कुछ बेसिक जिसमें कोई मेजर इन्वेस्टमेंट नहीं है वहां होता है। उसके बाद ग्रेड करके सॉर्ट करके फाइनली इसे हम, आ, जो फूड सेंटर है, फूड पार्क है, वहां पर भेजा जाता है, जहां पर आ, उसे टाइमली प्रोड्यूस किया जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल कोई भी चीज हो सकती है, जैसे कि यहां से आपने लिया वीट, वीट प्रोक्योर की, वीट को फाइनली कलेक्शन सेंटर में सॉर्टिंग की गई, अलग-अलग टाइप्स को कलेक्ट किया गया और पीपीसी में भेज दिया गया, प्राइमरी प्रोसेसिंग सेंटर में। अब इस प्रोसेसिंग सेंटर में क्या हुआ, बेसिकली फिजिकल जो वेरिफिकेशंस होती हैं वो हुई, मतलब कि बेसिक चीजें जैसे कि इनको छान लिया गया, जो उसमें कीड़े पड़े हैं उनको निकाल लिया गया, उसके बाद इसे मेगा फूड पार्क में भेज दिया गया। यहां पर क्या हुआ, इस से फ्लोर बना दिया गया, एक फ्लोर को भेज दिया गया, इसी से क्या बना दिया गया, बिस्किट बना दिया गया और इसे प्रोसेस करके भेज दिया गया। इस तरीके से अलग-अलग जो कस्टमर कस्टमाइज्ड, जो भी गुड्स बनाए जाते हैं उन्हें मेगा फूड पार्क में बना के फिर फाइनली भेजा जा सकता है। ऐसे सारी कमोडिटीज, पर्टिकुलरली ये इंपॉर्टेंट है पेरिशेबल कमोडिटीज के लिए। जैसे एक एग्जाम्पल जो बहुत बार अपन ने बात की है वो है ऑनियन की। ऑनियन की इसलिए क्योंकि आप देखोगे ऑनियन में सीजनल लेवल पर प्राइस ज्यादा बढ़ते जाती है। इसका एक सॉल्यूशन जो बार-बार रिकमेंडेड है वो है डिहाइड्रेटेड ऑनियंस, या ऑनियन की ऐसे प्रोसेसिंग कर दी जाए जिससे उनकी शेल्फ लाइफ बढ़ जाए, ताकि जब शॉर्टेज हो ऑनियन की जो बफर स्टॉक से निकाल के बेचा जा सके। इसी तरीके की प्रोसेसिंग से वो किया जाएगा। तो this is about the food park. अब यदि अपन बात करते हैं फूड पार्क के बेनिफिट्स क्या हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स हैं दोनों तरफ। एक India को बेनिफिट होगा और दूसरा बेनिफिट जो इन्वेस्टिंग एंटिटी है Israel या UAE, दोनों को बेनिफिट होगा। तो India के पर्सपेक्टिव से क्या बेनिफिट होगा, India को क्या मिलेगा, बहुत ज्यादा पैसा मिलेगा। ये पैसा क्यों मिलेगा, जैसे कंपनीज आई, कंपनीज ने पहले से कॉन्ट्रैक्चुअल एग्रीमेंट कर लिया फार्मर से, हम इस अमाउंट में आपसे करेंगे प्रोसेस, तो फार्मर्स की इनकम बढ़ेगी, उन्हें नई टेक्निक्स मिलेगी, नई टेक्नोलॉजी और टेक्निक्स मिलेगी जो कंपनी प्रोवाइड करेंगी, जिससे फार्मर की इनकम बढ़ सकती है। इसके अलावा नई टेक्नोलॉजी की वजह से इंडियन एग्रीकल्चर सेक्टर में बहुत तेजी से इंक्रीमेंट होगा, जैसे कि वाटर जो है कम यूज करें, जैसे कि Israel की मदद से ही अपन ने ड्रिप इरिगेशन सिस्टम लाया था जो आजकल बहुत रैम्पेंट है इंडियन एग्रीकल्चर में। इसके अलावा वेस्टेज को कम किया जा सकता है और इस तरीके की अपन इंक्रीमेंट किया जा सकता है, यील्ड को बढ़ाया जा सकता है ऐसे कुछ कंपोनेंट्स में। इसके अलावा सबसे मेजर यदि अपन बात करें तो जैसे for example take the case of rice. India में राइस उगाने के लिए यदि आप चाइना से कंपेयर करोगे तो India में three times more water is consumed, क्योंकि India में क्या फ्लडिंग टेक्निक यूज होती है। क्या अपन बेटर टेक्निक्स को यूज करके राइस के लिए पानी कम कर सकते हैं जब ग्लोबली किया जा रहा है? जब यील्ड ग्लोबली चाइना में India से ढाई गुना ज्यादा यील्ड है for approximately all the commodities, यदि यील्ड बढ़ जाती है तो फार्मर्स को बेनिफिट होगा, कुछ एक्स्ट्रा लैंड को अपन फ्री कर सकते हैं, इस वजह से ये बेनिफिट India को और India के फार्मर्स को मिलेगा। इसके अलावा जैसे अपन ने बात किया पेरिशेबल कमोडिटीज, एक एग्जांपल अपन ने ऑनियन देखा, इस तरीके की पेरिशेबल कमोडिटीज का फायदा कैसे होगा, इनकी प्राइजेस सीजनली बढ़ेगी नहीं, प्रॉपर यदि supply chain सिंक रहेगा तो India India के मार्केट को भी केटर कर सकती है और जो बचा कुचा है वो बाहर भी भेज सकती है और इंडियन के, India के जो फार्मर्स हैं उनको एक्सपोर्ट अर्निंग्स मिल सकती है, जो बहुत बेनिफिशियल होगा। इसके अलावा यदि अपन गल्फ कंट्रीज के बारे में बात करें तो ये लगभग 80 से 90% जो है ये फूड इंपोर्ट करते हैं, तो इनको भी फायदा मिलेगा यदि इंडियन फार्मर्स से कॉरिडोर बनकर इन तक फूड पहुंच जाता है। ये 2022 के बाद और ज़्यादा क्रिटिकल हो गया है क्योंकि रशिया और यूक्रेन दोनों ही मेजर प्रोड्यूसर हैं फूड के, और इस वॉर के बाद बहुत तरीके से फूड की जो supply chain है उसमें डिसरप्शन हुआ है और इसी वजह से सारी के सारी ग्लोबल पावर्स अपने फूड बास्केट को भी डाइवर्सिफाई करना चाह रही हैं, पर्टिकुलरली वॉर प्रोन जगह से दूर जाना चाह रही हैं। ये India और UAE के रिलेशनशिप के ब्रॉडर फ्रेमवर्क के अकॉर्डिंग भी अलाई करता है। यदि आप देखो India UAE का बहुत अच्छा रिलेशन है क्योंकि UAE में लगभग तीन में से एक बंदा इंडियन है, one in three persons in UAE is Indian, और इसी वजह से 2022 में अपने अच्छे रिलेशंस को यूटिलाइज करते हुए India ने UAE के साथ एक फ्री ट्रेड एग्रीमेंट साइन किया था। डेवलप्ड वर्ल्ड के साथ India कुछ समय में बढ़ा रहा है अपने फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, उसी के तहत UAE में भी एग्रीमेंट साइन किया था, जिसका एक इंपॉर्टेंट टारगेट ये है कि non oil non oil products में अपने ट्रेड को 100 बिलियन पहुंचाना बाय ईयर 2030, यानी कि क्लोज टू डबल करना। ये broader framework of India UAE relationship के हिसाब से भी बेनिफिट करेगा।
इसके अलावा यदि अपन बात करें, एक मेजर चीज जो अपन भूल जाते हैं बार बार कि India के पर्सपेक्टिव से ये बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि डाइवर्सिफाई करने में हेल्प करेगा फूड, अलग-अलग फूड प्रोडक्शन बढ़ेगा, प्लस फूड मार्केट या फूड मार्केट जो एक्सपोर्ट मार्केट है उसकी पोटेंशियल को बढ़ाया जाएगा। इसके अलावा एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज बढ़ेगी क्योंकि एक सिग्निफिकेंट India में क्लोज टू 42% पीपल जो हैं एग्रीकल्चर में हैं, और यदि नॉन एग्रीकल्चर सेगमेंट में देखा जाए तो टोटल एम्प्लॉयमेंट के 10% पीपल फूड प्रोसेसिंग इंडस्ट्री में बिलोंग करते हैं। तो यदि एग्रीकल्चर और फूड प्रोडक्शन बढ़ता है तो माना जाता है कि ये 2 मिलियन फार्मर्स को हेल्प करेगा और उसके अलावा 2 लाख जॉब्स भी क्रिएट करेगा, इसलिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा इनफैक्ट इसी फ्रेमवर्क के अंदर एक कॉरिडोर बनाने की बात की जा रही है जो India, UAE and Israel को लिंक करेगा। इस कॉरिडोर में क्या होगा, faster transfer of raw materials and final जो भी प्रोसेस्ड फूड मटेरियल रहेगा, ये बहुत बेनिफिशियल रहेगा यदि ये इन ग्राउंड रियलिटी में ट्रांसलेट हो जाता है जो I2U2 के फ्रेमवर्क के अंदर ही प्रपोज्ड है। अब यदि देखा जाए तो ऐसा नहीं है कि कोई हाँ न्यू रिलेशनशिप है, दोनों UAE के साथ जैसे अपन ने बात किया बहुत पुराना रिलेशन है, वैसे ही Israel भी हमारा एक बहुत इंपॉर्टेंट पार्टनर है एग्रीकल्चर में। अब क्या हुआ, I2U2 फ्रेमवर्क के बाद जब अब्राहम एकॉर्ड साइन हो गया, यानी कि जब दोनों UAE और Israel के बीच में डिप्लोमेटिक रिलेशनशिप स्टैब्लिश हो गए हैं, दोनों के रिलेशनशिप अपने ट्रेडिशनल अरब वर्सेस ज्यूज के कंफ्लिक्ट के ऊपर उठ रहे हैं, तो ये हो सकता है कि अपन इस पोटेंशियल को रियलाइज करें। इसी तौर पर यदि आप समझोगे तो यहां पर दोनों मिलकर India के लिए और मिडिल ईस्ट के लिए एक बून साबित हो सकता है। यदि आप इसी चीज को आगे देखोगे कि Israel का क्या मेजर कंट्रीब्यूशन रहा है, तो जैसे Israel क्या है, बहुत ज्यादा वाटर डेफिशिएंट कंट्री है, इस वजह से अपने एग्रीकल्चर में इन्हें प्रोड्यूस करने ने बहुत तरक्की की है। एक मेजर जो काम किया है वो ड्रिप इरिगेशन का काम किया है। तो ये ड्रिप इरिगेशन जितनी भी India में डेवलप हुई है Israel की ही देन है। अभी रिसेंटली मेट्जर और स्किपर, मेट्जर एक Israel की ड्रिप इरिगेशन कंपनी है और स्किपर India की एक पाइप कंपनी है, दोनों के बीच में जॉइंट वेंचर बनाने की भी बात करी जा रही है। तो जहां ट्रेडिशनली टोटली डिपेंडेंट है Israel पर India ड्रिप इरिगेशन की टेक्नोलॉजी पर, अब जॉइंट वेंचर्स तक की बात हो रही है। इसके अलावा आई क्रिएट एक एंटरप्रेन्योर सेगमेंट के लिए इनोवेटिव फ्रेमवर्क है जो India में डेवलप हुआ है, वो भी Israel की मदद से डेवलप हुआ है। Israel की प्राइवेट कंपनीज इंडियन एग्रीकल्चर में बहुत पोटेंशियल देखती हैं और बहुत पहले से इन्वेस्ट करते आई हैं। एक एग्जांपल है एवोजीन कंपनी जो Israel की है, वो India की राइस क्वालिटी और यील्ड बढ़ाने में बहुत समय से काम कर रही है। इसके अलावा जी टू जी जो रिलेशन है गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट, वो भी बहुत स्ट्रांग है एग्रीकल्चर में, क्योंकि there are many एग्रीकल्चर सेंटर्स ऑफ एक्सीलेंस जो Israel गवर्नमेंट ने India में स्टैब्लिश किया है। ये एग्रीकल्चर सेंटर्स क्या करते हैं? टेक्नोलॉजी ट्रांसफर पर हेल्प करते हैं। इस वजह से आप देखोगे ये हर साल बहुत सारे युवाओं को एग्रीकल्चर में ट्रेन होते हैं और सिर्फ 2019 में आप देखोगे तो 1.5 लाख इंडियन फार्मर्स इन्हीं Israel बेस्ड सेंटर में ट्रेनिंग प्राप्त करे हैं। यदि आप हरियाणा पंजाब वाले एरियाज में दिल्ली के आसपास जाओगे तो ये सेंटर्स बहुत कॉमन है और बहुत नई नई techniques including aquaponics, hydroponics, poly house, इस तरीके की ट्रेनिंग करके नए इनोवेटिव फ्रेमवर्क्स प्रोवाइड कर रहे हैं। रिसेंटली यदि आप देखो मेगा फूड पार्क्स के बाद एक ट्रेंड और देखा गया है जो India में एक्सपेक्टेड है कि companies like Adani, particularly it is getting into the palm oil business, और रिलायंस भी इसी फ्रेमवर्क में इंटरेस्टेड है। यदि इस तरीके से प्राइवेट इन्वेस्टमेंट चैनलाइज होता है बाहर का, तो ये Indian economist, Indian private companies के लिए भी एक सिग्नल है कि एग्रीकल्चर में इनपुट कॉस्ट और इन्वेस्टमेंट बढ़ाने की जरूरत है ताकि जो एफिशिएंसी ऑफ एग्रीकल्चर है, प्रोडक्टिविटी ऑफ इंडियन एग्रीकल्चर है, वो बढ़े। And that is the relevance of this overall mega food park and Indian agriculture in this, uh, rising scenario of investment. That's all for this topic. Thank you.